स्केलेटन जो है बेसिकली तीन तरह का होता है। फर्स्ट है हाइड्रोस्टेटिक स्केलेटन, जो हमने प्रीवियस इन्वर्टिब्रेट्स में डिस्कस किया। इसमें क्या होता है कि बॉडी की कैविटी होती है जो कि वाटर से फिल्ड होती है, एक्ट कर रही होती है as a skeleton. Second type का जो स्केलेटन है वो है एंडोस्केलेटन। एंडोस्केलेटन जो बॉडी की इनर साइड प्रेजेंट होता है और उसके ऊपर मसल जो है वो अटैच्ड होते हैं और ये वर्टिब्रेट्स में पाया जाता है। थर्ड टाइप है Exoskeleton, जिसको आज हम Phylum arthopoda में डिस्कस करेंगे। एक्सो यानी आउटसाइड, सो ये ऐसा स्केलेटन है जो बॉडी की आउटसाइड प्रेजेंट होता है। सो आर्थ्रोपोड हैं ये बहुत सक्सेसफुल होते हैं। सो जो ये Exoskeleton है ये मेजर रीज़न है आर्थ्रोपोड के सक्सेस की। जो इनका Exoskeleton होता है वो जॉइंटेड होता है, यानी इसके पार्ट्स होते हैं और ये जो पार्ट्स होते हैं वो एक दूसरे के साथ अटैच्ड होते हैं। Exoskeleton जो है वो इसकी बॉडी को सपोर्ट प्रोवाइड करता है, प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है। उसके अलावा ये अटैचमेंट साइट भी प्रोवाइड करता है। अब आर्थ्रोपोड जो हैं ये मुख्तलिफ इन्वायरमेंट और हैबिटेट वगैरह में रहते हैं। सो वो जो हॉट और ड्राई इन्वायरमेंट में रह रहे होते हैं वहाँ पर ये जो Exoskeleton है इन एनिमल्स को डिहाइड्रेशन से भी बचाता है। जो Exoskeleton है इसने इनकी इंटायर बॉडी को कवर किया होता है। Exoskeleton जो है ये नॉन लिविंग होता है और एपिडर्मस सेल जो है वो इसको सिक्रीट करते हैं। एपिडर्मस को बाज़ औक़ात हम हाइपोडर्मस भी कहते हैं, क्योंकि इनकी जो एपिडर्मस होती है उसका डायरेक्टली कांटेक्ट नहीं होता इन्वायरमेंट के साथ, बल्कि एपिडर्मस के ऊपर एक और लेयर होती है जिसे Cutical या इनका Exoskeleton कहते हैं, जिसका इन्वायरमेंट के साथ डायरेक्ट कांटेक्ट होता है। That's why इनके एपिडर्मस को हम हाइपोडर्मस कहते हैं। अब Exoskeleton के स्ट्रक्चर की बात करें तो इनको Exoskeleton बेसिकली दो लेयर्स पर मुश्तमिल होता है, एपीक्यूटिकल और प्रोक्यूटिकल। जो एपीक्यूटिकल है, epi mean upper, so cuticle की जो अपर लेयर होती है उसे एपीक्यूटिकल कहा जाता है। जो एपीक्यूटिकल है ये इलास्टिक इन नेचर होती है, ये वैक्सी लिपोप्रोटीन से मिलकर बनी होती है और ये एक्ट करती है as a barrier against micro organism. उसके अलावा ये वाटर को भी गुजरने की इजाज़त नहीं देती। अब जो सेकंड लेयर होती है जो एपीक्यूटिकल से नीचे प्रेजेंट होती है इसे प्रोक्यूटिकल कहते हैं। प्रोक्यूटिकल को बाज़ क्रस्टेशियन के अंदर हम प्रोक्यूटिकल को एंडोक्यूटिकल कहते हैं। अब जो प्रोक्यूटिकल या जो एंडोक्यूटिकल है ये बनी होती है काइटन और बहुत सारी प्रोटीन से मिलकर। काइटन जो है जैसे कि हम जानते हैं ये टफ पॉलीसेकेराइड है।
अब जो प्रोक्यूटिकल होती है ये हार्ड होती है। अब इसकी जो हार्डनिंग का प्रोसेस है उसे हम स्क्लेरोटाइजेशन कहते हैं। और बाज़ में क्या होता है, कैल्शियम कार्बोनेट की डेपोजिशन हुई होती है। अब स्क्लेरोटाइजेशन जो है ये एक टैनिंग प्रोसेस है। टैनिंग हम बोलते हैं कि इसमें क्या होता है, प्रोटीन्स की लेयर्स होती हैं, सेवरल काइंड ऑफ प्रोटीन्स की लेयर्स होती हैं। अब ये जो प्रोटीन्स होती हैं वो एक दूसरे के साथ क्रॉस्ड लिंक्ड होती हैं, जिसे हम टैनिंग कहते हैं। तो स्क्लेरोटाइजेशन जो है ये एक टैनिंग प्रोसेस है जिसमें प्रोटीन जो है वो एक दूसरे के साथ क्रॉस्ड लिंक्ड होती हैं, जो इसकी Exoskeleton को हार्ड बनाती हैं और, और इसको डार्क कलर प्रोवाइड करती हैं। अगर हम बात करें क्रस्टेशियंस की, तो क्रस्टेशियंस में क्या होता है, इनकी, इनका जो Exoskeleton है वो हार्ड होता है स्क्लेरोटाइजेशन से और इसमें कैल्शियम कार्बोनेट की डेपोजिशन होती है। सो जो ये लेयर है ये बनी होती है काइटन और प्रोटीन्स की, लेकिन इसके मिडल जो रीजन है यहाँ पर कैल्शियम कार्बोनेट की डेपोजिशन होती है। हमने बात की कि ये मुख्तलिफ़ तरह की प्रोटीन्स से मिलकर बनी होती है प्रोक्यूटिकल। सो जो कुछ प्रोटीन्स होती हैं वो इसको रेजिलेंसी प्रोवाइड करती हैं। ये जो रेजिलेंसी है ये हेल्प करती है जंपिंग में और विंग की फ्लैपिंग में। अब जो इनर पोर्शन होता है ना प्रोक्यूटिकल का, वो हार्ड नहीं होता। अगर हम बात करें Exoskeleton के मॉडिफिकेशन की, तो फर्स्ट है जो Exoskeleton है उसमें इन्वेजिनेशंस होती हैं जो कि रिजेस और बार्स बनाती हैं। ये जो रिजेस और बार वाला रीजन है ये बहुत हार्ड और थिक होता है और यहाँ पर मसल जो है वो अटैच्ड होते हैं। अब प्रोक्यूटिकल का वो रीजन जो थिन होता है, हार्ड नहीं होता, यहाँ पर फ्लेक्सिबल मेम्ब्रेन होती हैं जिसे हम आर्टिकुलर मेम्ब्रेन कहते हैं। अब ये रीजन जो है थिन होता है और यहाँ से जॉइंट की क्या होती है, फॉर्मेशन होती है। इसके अलावा इनके Exoskeleton में बहुत से सेंसरी स्ट्रक्चर प्रेजेंट होते हैं, जैसे कि संसीला है। संसीला जो है ये कलेक्शन है डिफरेंट रिसेप्टर्स की। अब ये जो संसीला है ये प्रेजेंट होते हैं in the form of bristles या लेंस की फॉर्म में। ब्रिसल्स जो हैं ये हेयर लाइक स्ट्रक्चर हैं, लेंस जो हैं ये फोटो रिसेप्टर्स का काम कर रहे होते हैं। ग्रोथ, अब हमने बात की इनका जो Exoskeleton है उसने पूरी बॉडी को कवर किया होता है। सो Exoskeleton के होते हुए ग्रोथ इम्पॉसिबल है। सो ये क्या करते हैं, पीरियोडाइकली अपने Exoskeleton को शेड कर देते हैं, उतार देते हैं और इस प्रोसेस को हम एक्डाइसिस कहते हैं। एक्डाइसिस जो है ये फोर स्टेजेस प्रोसेस है।
इनकी जो हाइपोडर्मस होती है यानी जिनकी एपिडर्मस है, यहाँ पर ग्लैंड्स प्रेजेंट होते हैं जिन्हें हाइपोडर्मल ग्लैंड्स कहते हैं। अब ये जो हाइपोडर्मल ग्लैंड है ये कुछ इंजाइम्स को सिक्रीट करते हैं और ये जो इंजाइम्स होते हैं ये प्रोक्यूटिकल को खाना शुरू कर देते हैं, जिससे हाइपोडर्मस और प्रोक्यूटिकल जो है एक दूसरे से अलहदा हो जाती हैं। और जब ये अलहदा हो जाती हैं तो वहाँ पर नई प्रोक्यूटिकल जो है बनना स्टार्ट हो जाती है। सो ये एनिमल जब अपनी बॉडी को स्ट्रेच करते हैं हवा से या पानी से, तो जो इनका ओल्ड Exoskeleton है वो स्प्लिट हो जाता है, वो टूट जाता है। और इनकी जो प्रोक्यूटिकल होती है उसमें पोर्स होते हैं जो एपिक्यूटिकल को सिक्रीट करते हैं। अब नेक्स्ट जो स्टेप होता है और फाइनल स्टेज होती है वो होती है इनकी Exoskeleton की हार्डनिंग। वो कैसे होती है? बाय स्क्लेरोटाइजेशन और कैल्शियम कार्बोनेट की डेपोजिशन से। अब ये जो सारे का सारा प्रोसेस है ये कंट्रोल्ड होता है नर्वस सिस्टम और एंडोक्राइन सिस्टम से।